Dear student, we have to discuss about the developing school grounds and use of local spaces for sustainable development. हम बात कर रहे हैं स्कूल ग्राउंड्स की, हम बात कर रहे हैं लोकल स्पेस के यूज़ की और Sustainable Development सोसाइटी की। अब मैं इन तीनों चीज़ों को लिंक करना चाहूँगा। फ्यूचर में हम चाह क्या रहे हैं? हम चाह रहे हैं एक सस्टेनेबल सोसाइटी। वो जो सस्टेनेबल सोसाइटी का हम ख्वाब लेके चल रहे हैं, वो लिंक किसके साथ है? वो लिंक है Sustainable Development गोल्स के साथ, एस डी जीज़ के साथ, जो 17 गोल्स हैं। अब ये 17 गोल्स लिंक किसके साथ हैं? वो लर्नर के साथ हैं। चाहे हम ई सी ई की बात करें, चाहे हम प्राइमरी स्कूल की बात करें, चाहे सेकेंडरी की बात करें या हायर सेकेंडरी स्कूल की बात करें, यूनिवर्सिटी की बात करें, ये आपस में लिंक हैं। इसका मतलब है ख्वाब है हमारा सस्टेनेबल सोसाइटी, रोल है उसके अंदर सस्टेनेबल गोल्स का, एस डी जी गोल जो 17 गोल्स हैं, वो वो गोल लिंक है हमारे साथ डेवलपमेंटल प्रोसेस में आज का लर्नर, और आज का लर्नर जो है वो लिंक है उस लर्निंग के साथ जो उसकी नीड है। इस लर्निंग के अंदर इन्वॉल्व है स्किल्स, बिहेवियर और नॉलेज। स्किल्स इन्वॉल्व है आपकी ग्राउंड के साथ। देखें, ये एक लिंकेज है। अब इससे आपको अंदाज़ा होगा कि हम जो कॉम्पिटेंसीज पैदा करना चाहते हैं, जो स्किल्स पैदा करना चाहते हैं, हमें वो जो पुराना स्कूल का एनवायरनमेंट था, क्लासरूम मैनेजमेंट थी, उस एनवायरनमेंट से हमने निकलना है और निकलने के बाद हमने एक नए एनवायरनमेंट के अंदर आना है और बच्चे को वो स्किल्स देनी है, वो कॉम्पिटेंसीज देनी है जो उसके फ्यूचर की नीड है। उस नीड के अंदर जो बहुत से फैक्टर्स हैं उनके अंदर एक रोल जो है वो आपके स्कूल ग्राउंड का है। अब ये तो मुमकिन नहीं है कि जो सदियों से स्कूल बने हुए हैं, अगर वहाँ पर ग्राउंड मौजूद नहीं है तो हम स्कूल बंद कर दें। वो लिंक क्या है कि अगर हम अवेयरनेस दें स्कूल इंतज़ामिया को और लोकल इंतज़ामिया को, तो वो जो लोकल स्पेस है अगर उसको हम यूज़ कर लें बच्चों के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम वो जो सस्टेनेबल सोसाइटी का ख्वाब लेके चल रहे हैं वो हमारा पूरा हो सकता है।